हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो? आज का अपना जो टॉपिक है टाइप ऑफ इवोल्यूशन, ठीक है। इससे पहले जो लास्ट फेज है नर्सिंग प्रोसेस का इवोल्यूशन है ना, इंट्रोडक्शन जो है उसका कंप्लीट हो गया था लास्ट वीडियो में, ठीक है। तो आज अपन देखेंगे टाइप्स ऑफ इवोल्यूशन, ठीक है। तो टाइप्स अपन वैसे तो अपन कह सकते हैं कि इवोल्यूशन जो है थ्री टाइप्स का होता है। एक तो अपन जिसको मॉडिफाई कह सकते हैं, कंटिन्यूस कह सकते हैं, टर्मिनेट इवोल्यूशन कह सकते हैं, ठीक है। बट इसमें अगर अपन क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग अगर अपन देखें, ठीक है, तो इसमें वो भी थ्री टाइप्स का अपन इसको कह सकते हैं इवोल्यूशन को, ठीक है। तो इसमें फर्स्ट अपन देखेंगे according to based on criteria, है ना। Evaluation can be classified according to based on criteria. Criteria के अकॉर्डिंग अगर अपन इवोल्यूशन को क्लासिफाइड करें, ठीक है, तो फर्स्ट इसका होगा स्ट्रक्चर इवोल्यूशन, ठीक है। सेकंड होगा इसका प्रोसेस इवोल्यूशन, और जो थर्ड होगा वो है आउटकम इवोल्यूशन, ठीक है। स्ट्रक्चर इवोल्यूशन क्या कर, क्या इसमें अपन क्या करते हैं कि भी जो पेशेंट की जो केयर जो आपने जो की है, पेशेंट को जो केयर प्रोवाइड की है, इसको आप क्या कर रहे हो, इवोल्यूट कर रहे हो, ठीक है। तो उसकी क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग अगर अपन देखें तो उसकी जो स्ट्रक्चर है वो अपन इवोल्यूट करते हैं। स्ट्रक्चर मतलब जो केयर, जो नर्स है वो उसने किस तरह की जो केयर प्रोवाइड की है, ठीक है, इसमें किस तरह की जो मतलब एक सिस्टम को, सिस्टम को यूज में लिया है, है ना। और प्रोसेस में अपन देखते हैं कि भी किस तरह का जो प्रोसेस किस वे में केयर प्रोवाइड की है, कौन सा वे यूज में लिया है, ठीक है। और आउटकम में अपन देखते हैं कि भी इसका रिजल्ट अपन देखते हैं, ठीक है। तो अपन फर्स्ट बात करेंगे स्ट्रक्चर इवोल्यूशन, ठीक है। फर्स्ट वन जो है वो स्ट्रक्चर इवोल्यूशन, ठीक है। तो इसमें अपन देखेंगे this type of evaluation focused on assessing the system by which nursing care is delivered. मतलब जो इसमें अपन कह सकते हैं कि भी जो ऐसा कौन से सिस्टम जो है नर्सिंग केयर जो अपन डिलीवर की है, नर्सिंग केयर जो प्रोवाइड की है, उसमें किस सिस्टम को अपन ने यूज में लिया है, है ना, उसको अपन असेस करेंगे कि भी जैसे पेशेंट का टेम्परेचर अपन ले रहे हैं, है ना, तो थर्मामीटर को अपन ने क्लीन करके यूज में लिया है, मतलब डिसइनफेक्टेड करके यूज में लिया है या ऐसे यूज में लिया है, है ना, या कौन सा थर्मामीटर यूज में लिया है, कौन सी पोजीशन में यूज में लिया है, है ना। तो ये चीज़ें अपन देखेंगे इसमें, ठीक है। Structure evaluation examine the physical facilities, कोई भी फिजिकल जो फैसिलिटीज़ जो है उसको एग्जामाइन करने के लिए, है ना, रिसोर्सेज जो है, इक्विपमेंट जो है, ठीक है, पॉलिसीज है, procedure, staffing pattern and qualification of staff, ये सब आता है स्ट्रक्चर इवोल्यूशन में। मतलब अपन देखेंगे कि भी जो स्टाफ जो है उसकी क्वालिफिकेशन क्या है जो केयर प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, और स्टाफिंग पैटर्न क्या है जो केयर प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, प्रोसीजर क्या, प्रोसीजर क्या था इनका, मतलब कि प्रोसीजर जो है जैसे इंजेक्शन दिया है तो इसका प्रोसीजर क्या था, ठीक है, ठीक है, स्टेप फॉलो किए या नहीं किया है, पॉलिसीज़ कौन सी पॉलिसी यूज में ली है, ठीक है, इक्विपमेंट कौन सी यूज में ली है, ठीक है, रिसोर्सेज जो है या जो भी फिजिकल फैसिलिटीज जो है, है ना, उनको अपन एग्जामिन करते हैं, उनको असेस करते हैं, देखते हैं कि भी उनको कौन कौन से जो आर्टिकल्स इक्विपमेंट वगैरह यूज़ में लिए हैं, है ना, कितने स्टाफ जो थे, ठीक है, स्टाफिंग पैटर्न वगैरह हो गया, है ना, स्टाफ की क्वालिफिकेशन, ये चीज़ें अपन स्ट्रक्चर जो इवोल्यूशन है उसमें उसको असेस करते हैं, ठीक है। सेकंड जो टाइप है according to criteria, that process evaluation. Process evaluation means इसमें जो भी अपन इक्विपमेंट, जैसे फर्स्ट स्ट्रक्चर इवोल्यूशन, इसमें जो यूज में लिया है, जो कुछ भी इक्विपमेंट, जो भी स्टाफ, जो भी है ना, इसमें प्रोसेस क्या है, इसकी एक प्रक्रिया क्या हुई है, है ना, वो अपन इवोल्यूट करते हैं कि किस तरह से आपने किया। इंजेक्शन दिया है, इसमें ये इंजेक्शन आपने यूज में लिया है, है ना, बट इसमें किस तरह से आपने इसको परफॉर्म किया है, ठीक है। इसमें अपन means it is the measurement of nursing action by examination of each phase of nursing process. It focus on the manner और way in which care is given for the activities performed by the nurse. मतलब जो नर्स ने जो भी एक्टिविटी जो परफॉर्म की है, है ना, पेशेंट को केयर प्रोवाइड करने के लिए, है ना, उसको किस वे में या किस मैनर में उनको प्रोवाइड किए, केयर प्रोवाइड किए, ठीक है, उस चीज़ पे अपन क्या करेंगे, फोकस करेंगे, उसको अपन क्या कहेंगे या किस में इन्वॉल्व कर सकते हैं, प्रोसेस इवोल्यूशन में, ठीक है। <coughs> This type of evaluation is done to determine nursing care was adequate, appropriate, effective and efficient. मतलब ये अपन डिटरमाइन करेंगे, असेस करेंगे, देखेंगे कि प्रोसेस इवोल्यूशन में कि भी जो NURSING केयर प्रोवाइड की है वो एडिक्वेट है या नहीं है, अप्रोप्राइट है या नहीं है, इफेक्टिव है या नहीं है, एफिशिएंट है या नहीं है, ये सब अपन जो प्रोसेस इवोल्यूशन है इसमें अपन इंक्लूड कर सकते हैं। थर्ड वन जो है outcome evaluation. Outcome evaluation means अपन क्या देखते हैं इसमें, रिजल्ट देखते हैं कि भी जो एक पेशेंट की जो एक्चुअल जो प्रॉब्लम जो है, है ना, उससे अपन कंपेयर करेंगे। अपन वापस इंट्रोडक्शन में आते हैं कि भी जो एक्चुअल प्रॉब्लम जो है उसको अपन कंपेयर करेंगे किससे, जो एक्सपेक्टेड जो आउटकम है उससे अपन कंपेयर करेंगे, ठीक है। It means it is the process of comparing the client current status, current health status with the expected outcome, है ना। इसमें अपन क्या करते हैं कि भी जो, ए, क्या क-, ए, जो आउटकम जो इवोल्यूशन जो है इसमें अपन क्या करेंगे कि भी जो पेशेंट का जो या जो क्लाइंट जो है उसका जो करंट जो हेल्थ स्टेटस जो है, मतलब जो प्लान या जो NURSING केयर प्रोवाइड करने के बाद जैसे इम्प्लीमेंट कर दिया है ना, उसके बाद अपन देखते हैं कि उसका हेल्थ स्टेटस क्या है, है ना, वाइटल साइन अपन मेजर, मेजरमेंट करते हैं, है ना, तो या उसकी जो कंडीशन जो है कंफर्टेबल फील कर रहा है या नहीं कर रहा है, वो मतलब सब देखते हैं अपन, है ना।
करंट में क्या है, मतलब करंट में मतलब ट्रीटमेंट करने के बाद उसकी क्या कंडीशन है और उससे पहले क्या कंडीशन थी, उन दोनों के बीच में अपन क्या करते हैं, कंपेयर करके उसका आउटकम जो इवोल्वेट कर सकते हैं, ठीक है। Expected with the expected outcomes. Please stop. It focus on change. इसमें अपन क्या करते हैं, उसमें चेंज क्या हो रहा है उस पर फोकस रखते हैं कि भी हाँ ये धीरे धीरे चेंज हो रहा है, टेम्परेचर ज़्यादा था अब कम हो गया, मतलब चेंज हुआ है। पहले मतलब इसको ब्रीथिंग डिफिकल्ट थी, अब मतलब नॉर्मल है, तो मतलब ये भी चेंज हुआ है। मतलब चेंज अपन नर्सिंग केयर क्यों दे रहे हैं, चेंज के लिए, है ना। उसमें कुछ ना कुछ चेंज हो, बिहेवियर चेंज हो, उसकी जो कंडीशन जो हेल्थ कंडीशन है वो चेंज हो, ठीक है। अपन चाहते तो ये है कि चेंज हो, लेकिन कई बार ये होता है कि अपन केयर प्रॉपर दे रहे हैं लेकिन पेशेंट की डेथ हो जाती है, मतलब चेंजेस कुछ ज़्यादा ही हो गया है ना, नेगेटिव चेंजेस हो गए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। हाँ आगे देखेंगे, it focus on change in the client health status after care given. मतलब केयर मतलब अपन क्या चाहते हैं कि अभी अपन कोई भी काम करते हैं क्यों कर रहे हैं, रिजल्ट के लिए, है ना। अपन क्या चाहते हैं कि रिजल्ट देखना चाहते हैं ना, कुछ चेंज हो, है ना। आप जैसे कोई भी वर्क करते हो या कुछ भी करते हो, है ना, तो ये चाहते हो कि भी अगर ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा, है ना। अभी आपके पास हंड्रेड है ना, या मतलब हंड्रेड जो, और उसके बाद आप चाहते हो कुछ मेहनत करो कुछ, है ना, तो उसके बाद वो जो आपके पास जो टोटल जो मनी थी उसमें प्लस या कम जो भी माइनस हो जाएगा, मतलब चेंज हो जाएगा, कंडीशन जो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें अपन क्या देखते हैं कि भी जो पेशेंट की जो कंडीशन है वो अपन देखते हैं कि भी चेंज हुई है या नहीं हुई है, ठीक है। इस तरह से अपन इसको इवोल्यूट कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे देखते हैं, the data sources includes client interview, observations of client and written discharge plan which help in outcome evaluation. जब अपन इवोल्यूट करते हैं तो इसमें अपन किस तरह से इवोल्यूट कर सकते हैं, आउटकम इवोल्यूट कैसे करेंगे, इसमें किस तरह के जो सोर्सेज जो है इनको इंक्लूड कर सकते हैं। एक तो क्लाइंट का इंटरव्यू, क्लाइंट से अपन पूछ सकते हैं कि भी हाँ आप अभी कैसे हो, आप है ना, पहले से आपको कैसा लग रहा है, है ना। पहले जब जैसे स्टार्टिंग में अपन असेसमेंट करते हैं तो वो कहता है कि मतलब <laughs> जैसे स्टार्टिंग में अपन असेस करते हैं ना तो क्लाइंट की ये प्रॉब्लम होती है कि यहाँ पेन हो रहा है, वहाँ पेन हो रहा है, या मतलब वो उसको चिल्लाना रोना ये सब देखने को आपको मिलता है, ठीक है। लेकिन जब आप लास्ट में अपन वो इवोल्यूट करते हैं, ठीक है, तो उस टाइम भी अपन आप क्लाइंट से इंटरव्यू करते हैं। इंटरव्यू आपने देखा होगा, interview method, observation method, physical examination method, ये असेसमेंट में आपको बताया था, ठीक है। तो ये दोबारा से अपन रखेंगे, ठीक है। इसमें अपन दोबारा से इंटरव्यू लेंगे कि भी हाँ अभी आपको कैसा लग रहा है, चलो पहले तो ये कंडीशन थी, अभी आपको कैसा लग रहा है, है ना, उसको अपना ऑब्जर्व करेंगे, है ना, उसके वाइटल साइंस वगैरह वो असेस करके और अपन अपन क्या कर सकते हैं, उसको आउटकम जो है उसका इवोल्यूट कर सकते हैं और रिटर्न जो डिस्चार्ज प्लान जो है, है ना, उसकी भी हेल्प ले सकते हैं उससे भी, और उसका जो आउटकम जो है इवोल्यूट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट टाइप जो है अकॉर्डिंग टू फ्रीक्वेंसी।
अगर अपन देखें इवोल्यूएट कर रहे हैं, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी अपन कह सकते हैं, फ्रीक्वेंसी के अकॉर्डिंग अगर अपन इवोल्यूएट जो है, सॉरी इवोल्यूशन जो है इसको अगर अपन क्लासीफाइड करें, ठीक है, तो इसमें फर्स्ट जो टाइप होगा वो होगा कंटिन्यूस इवोल्यूशन, सेकंड जो होगा मॉडिफिकेशन इवोल्यूशन, और जो थर्ड जो वन जो होगा वो होगा टर्मिनेशन इवोल्यूशन, ठीक है। तो अपन फर्स्ट की बात करेंगे कंटिन्यूस इवोल्यूशन। कंटिन्यूस इवोल्यूशन क्या होता है कि भी जब एक्सपेक्टेड जो आउटकम है, मतलब जो ए, आपने जो गोल डिसाइड किए थे, है ना, उसको अचीव करने में कह सकते हैं कि अचीव करने के लिए अगर ज़्यादा टाइम की नीड हो, है ना, या टाइम ज़्यादा लग रहा है, है ना, कि आपने सोचा जैसे जैसे आपने आज जो है आपकी मॉर्निंग में ड्यूटी है, आज नर्स है ना, और आपकी मॉर्निंग ड्यूटी है और आपने पेशेंट के लिए जैसे गोल डिसाइड किए हैं, ठीक है, कि भी बॉडी टेम्परेचर जो है उसको मेंटेन रखना है, जैसे हाई है ना, हाई बॉडी टेम्परेचर है पेशेंट का, हाइपरथर्मिया कंडीशन है, ठीक है, उसको मेंटेन करना है, उसको नॉर्मल लेके आना है, बॉडी टेम्परेचर को रिड्यूस करना है, ठीक है, तो उसके लिए आप उसकी केयर कर रहे हो, है ना, इवनिंग तक आपने केयर की लेकिन नॉर्मल नहीं हुआ है, ठीक है, फिर नाइट जो ड्यूटी आप कंटिन्यू आपकी है तो आप फिर नाइट को, है ना, केयर प्रोवाइड कर रहे हो लेकिन फिर भी नहीं हो रहा है, है ना, तो उस टाइम में आप क्या कर रहे हो, उसको कंटिन्यूस कर सकते हो, इवोल्यूएट जो है उसको कंटिन्यूस इवोल्यूशन कर सकते हो। मतलब आपने सोचा कि भी हाँ, जैसे टाइम फिक्स कर लिया आपने कि भी इवनिंग तक ये हो जाना चाहिए, एक्सपेक्टेड आपका आउटकम क्या है, आपने उम्मीद क्या रखी कि भी हाँ मैं जिस तरह से केयर कर रहा हूँ पेशेंट की जो कंडीशन है, है ना, उसके अकॉर्डिंग मुझे लगता है कि या अपन केयर उस तरह से करेंगे कि भी हाँ इवनिंग तक जो है इसका टेम्परेचर जो है नॉर्मल हो जाएगा, है ना, बट नहीं हो रहा है, है ना, तो आप उसको क्या कर सकते हैं, कंटिन्यूस इवोल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट टाइप है मॉडिफिकेशन इवोल्यूशन। मॉडिफिकेशन, मॉडिफाई, ये वर्ड आपको पता है, मीनिंग आपको पता होना चाहिए। मॉडिफिकेशन, मॉडिफाई करना, है ना, मतलब जो आप केयर कर रहे हो, है ना, इवोल्यूएट आपने देखा, सॉरी रिजल्ट आप देखना चाहते हो, इवोल्यूएट करना चाहते हो, उसमें अगर आपको मतलब प्लस माइनस हो, है ना, कुछ पॉइंट जो प्लस माइनस हो, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो, है ना, तो उसको आप क्या कर सकते हो, मॉडिफाई करके आप इवोल्यूएट कर सकते हो और उसके एक पॉजिटिव जो रिजल्ट आप ले सकते हो, या कह सकते हैं कि पॉजिटिव जो आउटकम जो है वो आप ले सकते हो, ताकि उसको टर्मिनेट आप कर सकते हो, ठीक है। Modification of the plan of care is done if difficulties in achieving the outcome are identified. मतलब जो, जो आउटकम जो है जिसको आप अचीव कर रहे हो उसमें अगर माइनर जो डिफ़िकल्टीज अपन कह सकते हैं, अगर डिफ़िकल्टीज हो, है ना, थोड़ा बहुत अगर डिफ़िकल्टीज हो, जैसे अपन कई कई ए, कई बार एक बार वो कहावत है ना कि भी कोई भी अपन काम करते हैं या जैसे ऐसे होता है, जैसे कोई एक्सीडेंट होने वाला और बच गया तो वो कहते हैं ना कि बाल बाल बच गयो, है ना? तो वो मतलब बाल बाल बच गयो मतलब थोड़ा सा बच गया वैसे हो जाता है, लेकिन वैसे ही पेशेंट की केयर कर रहे हैं, वैसे मतलब इसका पॉजिटिव आउटकम था इवोल्यूट कर रहे हैं कि अपन सोच रहे हैं कि यार ये तो हो जाना चाहिए था, है ना, ये कैसे थोड़ी सी कमी रह गई, तो उसको अपन क्या कर सकते हैं, मतलब माइनर जो डिफिकल्टी जो है है ना, अगर आ रही हो आउटकम को अचीव करने में, है ना, तो उसको अपन क्या कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं। मॉडिफाई मतलब उसको उसी टाइम अपन उसको चेंज कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इवोल्यूशन जो है टर्मिनेशन इवोल्यूशन। टर्मिनेशन इवोल्यूशन क्या होता है कि बी रिजल्ट जो है आप इवोल्यूट कर रहे हो, पेशेंट को असेस कर रहे हो, देख रहे हो, ठीक है, और उसकी जो कंडीशन जो है बिल्कुल एक कह सकते हैं कि हेल्थी कंडीशन है, है ना, पेशेंट भी जो कोऑपरेट कर रहा है अच्छे से, जो आप पूछ रहे हो उसका बिल्कुल राइट आंसर दे रहा है वो, ठीक है, उसकी कंडीशन जो बिल्कुल हेल्थी है, वो सेल्फ केयर कर सकता है, ठीक है, उस पर क्वेश्चन को पुटअप कर सकते हैं कि भी हाँ आप अपनी खुद केयर कर सकते हो या नहीं कर सकते हो, मतलब वो कह रहे हैं कि हाँ केयर कर सकते हैं, ठीक है, कहने का मतलब उसकी जो कंडीशन जो है अपन कह सकते हैं कि ऑप्टिमल लेवल जो एक कंडीशन अपन कह सकते हैं, ठीक है, तो उस कंडीशन में अपन क्या करेंगे, terminate the plan of care is done when is expected outcome is achieved. मतलब टर्मिनेट कब करेंगे, जब जो जितने भी एक्सपेक्टेड जो आउटकम थे, है ना, जैसे अपने जितने प्लान जो डायग्नो गोल बनाए थे, जो गोल सेट किए थे, वो अगर अचीव्ड हो गए हैं, वो भी कंप्लीटली, ये नहीं कि टाइम जैसे क्या बोलते हैं पार्सली जो है ना, अपन कह सकते हैं कि पार्सली अगर थोड़ा सा अगर थोड़े से अगर गोल अच्छी हुए हैं तो उस कंडीशन में अपन उसको टर्मिनेट नहीं करेंगे, उस कंडीशन में अपन क्या करेंगे, उसको मॉडिफाई कर सकते हैं या उसको कंटिन्यूस रखेंगे, ठीक है। तो अगर एक्सपेक्टेड जो आउटकम है, है ना, वो अगर अचीव हो गए हैं, कंप्लीटली अचीव हो गए हैं, तब अपन क्या कर सकते हैं, प्लान जो भी है अपना नर्सिंग केयर प्लान है उसको अपन क्या कर सकते हैं, टर्मिनेट कर सकते हैं, ठीक है। ये अपने जो टाइप्स है वो कंप्लीट हो गए हैं नर्सिंग सॉरी इवोल्यूशन जो है इसके, ठीक है। और अब अपन नेक्स्ट देखेंगे कंपोनेंट्स ऑफ कंपोनेंट्स, हाँ कंपोनेंट्स ऑफ इवोल्यूशन प्रोसेस। तो इवोल्यूशन जो है प्रोसेस है, इसके कंपोनेंट्स क्या है, मतलब किस तरह से इवोल्यूट करते हैं, इसके प्रोसेस क्या है इसकी, मतलब एक ए, क्या प्रोसेस रहेंगे, क्या प्रक्रिया रहेगी इसकी, किस तरह से अपन मूल्यांकन कर सकते हैं, क्या करेंगे सबसे पहले, ठीक है। तो ये अपन नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है डियर, thank you.